हर हर महादेव श्री नमस्तुभ्यम दोस्तों दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल धर्मलोक में आपका बहुत-बहुत स्वागत है श्री महादेव जी की क्रिपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सरवदा बनी रहे बहुत समय से आप लोगों के प्रशना रहे हैं कि शाम की पूजा का सही समय क्या होता है शाम को दीपक कब जलाना चाहिए और दीपक जलाते समय किस नियम का पालन करना चाहिए अगर हम शाम को दीपक जलाते हैं तो क्या हमें सनान करना आवश्यक है मतलब श्याम की पूजा बिना स्नान किये कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं और श्याम को घर में कितने दीपक प्रकाश वलित करने चाहिए कहा कहा दीपक प्रजवलित करना चाहिए दीपक जलाने का मंतर क्या होता है घर की परेशानियों को दूर करने के लिए और किसी विशेश मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए दीपक किस प्रकार से प्रजवलित करना चाहिए तो आज की विडियो बहुत अच्छी है पूरी तरह से संध्यावंदन पर आधारित है शाम के समय जो आप संध्यावंदन करते हैं, पूजा आराधना करते हैं, दीप प्रजवलित करते हैं, वह किस प्रकार से आपको करना है, किस नियम का पालन करना है मतलब आज की विडियो पूरी तरहे से आपके प्रशनों पर आधारित है, जिनका उत्तर में आपको शास्त्रों के अनुसार देने का पूरा प्रयास करूंगा तो विडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपको आज की विडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए क्योंकि आपके लाइक्स और आपके कमेंट मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं यह एक मात्र जरीया है जिससे मुझे पता चलता है कि आपको यह विडियो अच्छी लगती है और आपके लिए यह विडियो उप्योगी है तो अगर विडियो अच्छी लगती है तो लाइक शुरूर करें इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव के नाम का जैकारा भी जरूर लगाएं इससे आपको सकारात्मक उर्जा की प्राप्ती होती है और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्निया, कोई विशेश वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हाँ चैनल पर पहली बार आए हैं तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए आज की विडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल धर्मलोक को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए इससे यह होगा कि इस चैनल पर जो नई विडियो अपलोड होगी वह आपको सही समय पर प्राप्थ होगी तो सबसे पहले बात करते हैं किस जगह दीपक प्रजवलित करने से पहले मतलब शाम को पूजा करने से पहले क्या स्नान करना आवश्यक देखिए शास्त्रों के अनुसार पूजा में शुद्धता आवश्यक होती है तो जब हम सुभ़ पूजा करते हैं तब तो स्नान करना अत्यंत आवश्यक होता है सुभ़ बिना स्नान के पूजा नहीं करना चाहिए लेकिन शान की पूजा आप हाथ पाव मुह धोकर भी कर सकते हैं जरूरी नहीं है, आप स्नान करें। अब देखिए आप चाहें तो वस्त्र भी बदल सकते हैं या फिर आप सिर्फ हाथ मुहध होकर कुल्ला करके भी पूजा कर सकते हैं। अब देखिए जैसे कि आपको शान के समय पूजा करनी है तो दिन में भी आप शुद्धता का ध्यान रखें। जैसे कि गर्मियों के दिन है तो शाम के समय भी आप स्नान करके पूजा कर सकते हैं तो बहुत सारी चीजें आप स्वय भी अपने विवेक से निर्धारित कर सकते हैं। अगला प्रशन है आपका कि शाम की पूजा में दिपक किस समय जलाना चाहिए। तो देखिए शाम को जो पूजा का समय होता है वह गोधूली बेला का समय होता है। प्रदोश काल का समय होता है। मतलब जिस समय सूर्य अस्थ हो रहे होते हैं उस समय हमारे घर में दिपक प्रजवलित हो जाना चाहिए। अब जैसे ही आप लोगों के प्रशना आते हैं कि कितने बजे दिपक जलाना चाहिए। शाम को सूरियास्ट का समय हर मौसम में अलग-अलग होता है कभी जैसे की सर्दिया चल रही होती हैं तो चार बजकर तीस मिनट बजे पर भी सूरियास्थ हो जाता है कभी कभी 5 बचकर 30 मिनट बजे तक भी सूरियास्थ हो जाता है जैसे गर्मियों का मौसम है तो 6 बचकर 30 मिनट बजे से लेकर 7 बजे तक ऐसे ही सूरियास्थ का समय होता है कई बार 7 बचकर 30 मिनट बजे का टाइम हो जाता है गर्मियों में तो प्रत्येक मौसम में सूर्यास्त का समय अलग होता है इसलिए एक सही समय बताना की इसी समय आप दीप प्रजवलित करें यह तो बहुत मुश्किल होगा और यह ठीक भी नहीं होगा एक ही समय पर हर बार हम दीप प्रजवलित नहीं कर पाएंगे इसलिए संध्याकाल का ध्यान रखिए जब संध्याकाल का समय होता है मतलब जब सूर्य अस्थ हो रहा होता है उस समय आप अपने घर में दीपक प्रजवलित कर दीजिए और अब बात करते हैं कि कितने दीपक आपको अपने घर में प्रजवलित करने चाहिए प्रतिदिन शास्त्रों के अनुसार संध्याकाल में प्रति दिन अपने घर के मुख्यद्वार पर एक दीपक जरूर जलाना चाहिए इससे क्या होता है? देखिए, शास्त्रों के अनुसार शाम के समय संध्याकाल में लक्ष्मी माता और उनकी बहन दरिद्रता दोनों ही भ्रमन पर निकलती है तो जिस घर के मुख्य द्वार पर दीपक प्रजवलित होता है उस घर में मा लक्ष्मी प्रवेश कर जाती है और जिस घर के मुख्य द्वार पर दीपक नहीं जड़ रहा हो तो उस घर में दरिद्रता प्रवेश कर जाती है तो इसलिए मा लक्षमी का प्रवेश आपके घर में हो, इसके लिए घर के मुख्य द्वार पर एक दीपक जरूर प्रजवलित करना चाहिए और हाँ घर के मुख्य द्वार पर जो दीप प्रजवलित किया जाता है, संध्याकाल में इसके बहुत सारे फायदे शास्त्रों के अनुसार संध्याकाल में जिस घर के मुख्यद्वार पर दीप प्रजवलित होता है, उस घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मक उर्जा प्रवेश नहीं करती है कोई भी वास्त्रों दोश आपके घर में हो, अगर आप मुख्यद्वार पर दीप प्रजवलित करते हैं, तो समस्त्र प्रकार के वास्त्रों दोश से मुक्ती मिल जाती है, और अगर आपके घर में पित्रे दोश है, जिसकी वजह से परेशानिया आपके घर में बनी हुई है तो घर के मुख्यद्वार पर जो हम दीप प्रजवलित करते हैं इससे घर का पितरी दोश भी समाप्थ हो जाता है और इसके अलावा घर में किसी भी प्रकार की अशान्ती रहती हो या फिर आपके घर में बीमारियां बहुत रहती हैं कलय रहती है, आर्थिक तंगी रहती है तो घर के मुख्यद्वार पर हम दीप प्रजवलित करते हैं तो समस्थ प्रकार की परेशानियों से दुखों से आपको मुक्ती मिल जाती है इसलिए घर के मुख्यद्वार पर दीप प्रजवलित करना अत्यंत आवश्यक होता है तो शास्त्रों के अनुसार घर के मुख्यद्वार पर एक दीपक अवश्य ही होना चाहिए और बात करें दूसरे दीपक की, तो दूसरा दीपक आपको अपने घर की तुलसी के पास प्रजवलित करना चाहिए शास्त्रों के अनुसार अगर शाम के समय संध्याकाल में तुलसी की जड़ के पास अंधेरा रहता है तो ऐसे घर में दरगरता का स्थाई वास बन जाता है और जिन घरों में शाम के समय तुलसी के पास दीप प्रज्वलित किया जाता है ऐसे घर में लक्ष्मी का वास होता है श्रीहरी विश्नु सहित महालक्षमी ऐसे घरों में वास करती है तो प्रयास करना चाहिए कि शाम के समय तुलसी के पास एक दीपक अवश्य प्रजवलित करें बात करें अगले दीपक की शाम के समय अपने घर के इशान कोन में मतलब जहां पर भी आपने अपने घर का मंदिर बनाया हुआ है उसी स्थान पर घर के मंदिर में एक दीपक अवश्य प्रजवलित कीजिए दो तीन दीपक आपको प्रतिदिन जरूर प्रजवलित करने चाहिए और अगर आप तीनों दीपक प्रतिदिन प्रजवलित करते हैं तो विश्वास रखिए आपके घर की बहुत सारी परेशानिया स्वय ही समाप्थ हो जाती हैं और अब बात करते हैं अगले प्रशन के बारे में जो आप लोगों के हमेशा प्रशन आते हैं कि दीपक किस चीज से प्रचलित करना चाहिए सरसों का तेल डाल सकते हैं या नहीं या फिर तेल का प्रयोग करना चाहिए या फिर शुद्ध घी का गाय के घी का किस चीज से हम दीपक प्रजवलित करें तो देखिए शास्त्रों के अनुसार सर्सों के तेल का दीपक हर जगह प्रजवलित नहीं करना चाहिए सर्सों का तेल कड़वा तेल कहा जाता है इस तेल को हम प्रजवलित करते हैं शनिदेव के लिए शनिदेव के लिए अगर आप दीपदान करते हैं शनिवार के दिन तो आपको सरसों तेल का दीपक प्रजवलित करना चाहिए और आप चाहे तो जैसे की पीपल का व्रिक्ष होता है वहाँ पर भी सरसों के तेल का दीप प्रजवलित कर सकते हैं या फिर भ शास्त्रों में नहीं कही गई है। या फिर आप चाहें तो तेल तेल का दीप प्रजवलित कर सकते हैं। तो प्रतिदिन जो आप दीपक प्रजवलित करते हैं, अपने घर में चाहे आप घर के मुख्यद्वार पर प्रजवलित करें या फिर तुलसी के पास प्रजवलित करते हैं या फिर घर के इशान कोण में प्रजवलित करते हैं। सभी दीपक आप तिल के तेल या शुद्धधी का प्रजवलित करें और हाँ जब आप दीपक प्रजवलित करते हैं जैसे की मुख्य मार्ग पर जोती प्रजवलित करेंगे या फिर तुलसी के पास दीप प्रजवलित करते हैं या फिर घर में भी जो दीप ब्रजवलित किया जाता है तो ध्यान रखना चाहिए। एक चीज का कभी भी दीपक को सीधे जमीन पर नहीं रखा जाता है। दीपक रखते समय प्रतिदिन दीपक के नीचे थोड़ा सा आप चाहे तो चावल रख सकते हैं या फिर आप चाहे तो थोड़े से पुश्प रख सकते हैं। और हां अगर आप दीपक के नीचे चावल रखते हैं तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि चावल अखंडित होना चाहिए क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर तूटे हुए चावलों का प्रयोग हम पूजा में करते हैं तो किसी भी प्रकार से चाहे दीपक के नीचे रखकर करते हैं या फिर अक्षत के स्वरूप में करते हैं तो इससे घर में दरिद्र प्रता आती हैं। इसलिए अखंडिक चावल होने चाहिए। अगर आप दीपक के नीचे रखते हैं और जैसे कि कई लोगों के प्रशना आते हैं कि प्रति दिन जो दीपक के नीचे हम चावल रखेंगे तो उस चावल का अगले दिन क्या करना चाहिए। तो अगले दिन उठा कर आप पक्षियों को डाल दीजिये, पक्षी उसे खा जाते हैं और घर में जो आप इशान कोण में दीप प्रजवलित करते हैं। मतलब घर के मंदिर में जो दीपक प्रजवलित किया जाता है, उस दीपक को आप किसी पात्र में भी रख सकते हैं। मतलब घर के मंदिर में जो दीपक प्रजवलित करेंगे, वहाँ आप किसी पात्र में भी रख सकते हैं. लेकिन सीधे जमीन पर आपको कोई भी दीपक नहीं रखना है. इस बात का ध्यान रखिए और आपका अगला प्रश्न है, कि शाम की पूजा करते समय किस मंत्र का जाप करना चाहिए? दीप प्रजवलित करते समय दीप जलाने का मंत्र क्या होता है? शाम के समय जब आप दीपक प्रजवलित करते हैं, उस समय आप किसी भी मंत्र का जप कर सकते हैं. जैसे कि आप चाहे तो मातारानी कृष्ण कनहया के किसी मंत्र का जाप कर सकते हैं आपके कोई इश्ट देवता हो तो उनके मंत्रों का भी जाप कर सकते हैं दुर्गा चालीसा का हनुमान चालीसा का पाठ करते हुए भी आप दीप प्रजवलित कर सकते हैं मगर देखिए जरूरी नहीं है कि आप दीपक जलाने वाला मंत्र ही पढ़ेंगे किसी भी मंत्र को पढ़कर आप दीप प्रजवलित कर सकते हैं संध्यावंदन कर सकते हैं क्योंकि शास्त्रों में कहा गया है कि मौन रहकर कभी भी पूजा नहीं करनी चाहिए जो भी शुब कर्म होते हैं वह मंत्र उचारन के साथ ही संपूर्ण किये जाते हैं इसलिए मंत्रो चारन आवर्शक है कोई भी मंत्र जबते हुए आप पूजा कर सकते हैं, संध्यावंदन कर सकते हैं लेकिन दीपक जलाने का जो शास्त्र उनके अनुसार मंत्र है, वह मैं आपको स्क्रीन पर भी दे दूँगा और पढ़कर बता देता हूँ मंत्र है शुभम करोती कल्यानम आरोग्य धन संपदा, शत्रु बुद्धी विनाशाय गीत गाया नमोस्तुते इस मंत्र का जब दीपक प्रजवलित करते समय कहा जाता है कि सभी प्रकार के पापों से मुक्ती मिल जाती है और दीप देवता जो होते हैं, वह हमारे जीवन में प्रकाश करते हैं तो बहुत आसान है यह मंत्र अगर आप लोग नियमित पढ़ेंगे, तो निश्चित ही आपको याद हो जाएगा और दीपक प्रजवलित करते समय आप बिना देखे भी पढ़ पाएंगे और अभी आप चाहें, तो इसे किसी कागस पर लिखकर रख सकते हैं और घर के मंत्र में भी रख दीजिए जहां पर आपको दीपक प्रजवलित करना है तो जब आप दीप जलाएंगे तब आप इस मंत्र को देखकर पढ़ सकते हैं और कुछ दिनों में तो याद हो ही जाता है तो यह थी आज की विडियो जिसमें शाम की पूजा से संबंधित शाम को दीपगान से संबंधित संपून जानकारी मैंने आपको शेयर की है उम्मीद करता हूँ विडियो आपके लिए उपयोगी साबित होगा इसके अलावा भी अगर आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और यह विडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं मिलते हैं अगली विडियो में आप तक के लिए हर हर महादेव दोस्तों